SSC MTS की भर्ती जारी की गई है। पिछले वीडियो में मैंने इस फॉर्म के बारे में कंप्लीट जानकारी बता रखा है, जिनको जानना होगा वो नीचे डिस्क्रिप्शन के लिंक को जरूर फॉलो करके वीडियो वॉच कर सकते हैं। इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे आप SSC MTS हवलदार के लिए फॉर्म को अप्लाई करेंगे। देखिए, सबसे पहले आपको फॉर्म अप्लाई करने के लिए चाहे तो नीचे डिस्क्रिप्शन के लिंक को फॉलो करके इस पेज पर विजिट कर जाइए, चाहे तो आप कोई भी ब्राउजर ओपन कीजिए। इसके बाद सर्च बार में आप टाइप कीजिए ssc.gov.in, इसके बाद इंटर कीजिए तो आपके सामने ये ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले आपको इसमें OTR registration create करना पड़ता है, बनाना पड़ता है अपना एक अकाउंट। यहाँ से आप क्लिक करके आप अकाउंट को बना सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा न्यू यूजर रजिस्टर्ड now का, आपको इस पर क्लिक करके सबसे पहले OTR registration complete करना है। यदि आपने एसएससी की कोई भी भर्ती को अप्लाई किया है OTR, तो आप रजिस्ट्रेशन किए होंगे। इस समय प्रेजेंट टाइम में अभी SSC CGL की भर्ती जारी की गई है। जो भी कैंडिडेट SSC CGL की फॉर्म को अप्लाई किया है तो पहले OTR registration complete कर लिए होंगे। अगर आपने एसएससी के लिए कोई भी भर्ती अप्लाई कर रहे हैं तो आप फर्स्ट टाइम एसएससी का OTR registration complete करेंगे। इसके बाद आप लॉगिन करके एसएससी की कोई भी वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं। तो जो भी कैंडिडेट OTR registration complete कर लिए हैं वो कैसे फॉर्म को अप्लाई करेंगे इसके बारे में हम जानते हैं। तो यहाँ पे अप्लाई के ऑप्शन को क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे हमको दो प्रकार की पोस्ट मिलेगी, एक MTS की पोस्ट मिल जाएगी और एक CGL की पोस्ट मिल जाएगी। तो CGL का कैसे फॉर्म अप्लाई किया जाएगा इस पर मैंने वीडियो बना रखा है, आपको वीडियो देखना होगा तो नीचे डिस्क्रिप्शन के लिंक को फॉलो कर सकते हैं। हम MTS के लिए देखेंगे, यहाँ अप्लाई का ऑप्शन मिलता है, इस पर हमको क्लिक करनी है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से ये पेज मिलेगा। यहाँ पे देखिए आपको लॉगिन करना होता है। लॉगिन करने के लिए यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर को लिखना होता है, इसके बाद यहाँ पे पासवर्ड लिखना होता है। अगर आप OTR registration किए होंगे तो ये दोनों आपको मिला होगा, कैसे मिला होगा वो जानते होंगे। अगर आप बाय the way अपना पासवर्ड भूल जाते हैं तो यहाँ से अपना पासवर्ड फॉरगेट कर सकते हैं, दोबारा से प्राप्त कर सकते हैं। वैसे इनकेस ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं होता इसमें। लॉगिन करने के लिए ये दोनों लिखने के बाद आपको यहाँ पे कैप्चा मिलता है, आपको इस बॉक्स में लिखनी है। इसके बाद यहाँ पे बटन मिल जाता है लॉगिन का, आपको इस बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद डैशबोर्ड कुछ इस प्रकार से आपको दिखाया जाएगा। यहाँ पे आपके इंफॉर्मेशन डिटेल्स मिलेंगी। इसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे करनी है। यहाँ पे देखिए आपको लाइव एग्जामिनेशन का डिटेल्स मिलता है। फॉर्म अगर आपको अप्लाई करना होगा तो यहाँ से MTS की पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ से CGL के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने पहले से फॉर्म अप्लाई किया है तो अपना एप्लीकेशन हिस्ट्री यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि कौन कौन सी पोस्ट को अप्लाई किया है। यहाँ से आप अपने एप्लीकेशन को चेक कर सकते हैं। फिलहाल हम यहाँ पे MTS के लिए आवेदन करना चाहते हैं। यहाँ पे बटन मिल जाता है अप्लाई का, आपको इस पर क्लिक करना है। इंस्ट्रक्शन मिल जाएगा कैसे आपको आवेदन फॉर्म को फिल करना है और कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको देनी है, कितनी हाइट कितनी विड्थ होनी चाहिए, कितने केबी की साइज की होनी चाहिए। ये दोनों हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मेंशन की गई हैं। यहाँ फिल फॉर्म के ऑप्शन को क्लिक करेंगे, आपकी जो भी डाटा है यहाँ पे ऑटोमेटिक ऐड हो जाएगा। ऊपर आपको मैसेज भी मिलेगा कि कोई भी चेंजेस करना होगा तो OTR में लॉगिन करके चेंज करेंगे तो आपका डाटा यहाँ पे भी चेंज हो जाएगा।
अगर आप यहाँ से चेंज करना चाहेंगे तो आपकी डाटा चेंज नहीं हो पाएगी। बिल्कुल आपको नीचे करनी है, यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है। आपका जो डाटा है वो सक्सेसफुल सेव हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन क्वालिफिकेशन के लिए यहाँ पे पूछी जाएंगी। आपके पास जो भी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है इसमें आपको सेलेक्ट करना है। वैसे बारहवीं तक का क्वालिफिकेशन इस पोस्ट के लिए मांगा गया है, दसवीं और बारहवीं। फिलहाल हम यहाँ पे ट्वेल्थ की क्वालिफिकेशन को सिलेक्ट कर रहे हैं। आप एक्स्ट्रा जो भी क्वालिफिकेशन देना चाहते हैं वो दे सकते हैं। इस पोस्ट के लिए दसवीं की ही क्वालिफिकेशन सिर्फ मांगी गई है। आपने ये क्वालिफिकेशन क्वालिफाइड कर लिया, यहाँ पे ऑटोमेटिक आपका ऐड होगा, जो आपने ओटीआर में रजिस्ट्रेशन करते समय डिटेल्स दिया है। यहाँ पे ऐड होने के बाद आपको नीचे आनी है। सबसे पहले यहाँ पे परसेंटेज आपको मेंशन करनी है। परसेंटेज से पास हुए हैं तभी आप यहाँ पे परसेंटेज को लिखिएगा। यदि परसेंटेज से पास नहीं हुए तो आप सीजीपीए लिखिएगा। दोनों में से आप एक ऑप्शन को लिखिएगा। इसके बाद सेव एंड नेक्स्ट के बटन को क्लिक करिए, आपका क्वालिफिकेशन ऐड हो जाएगा। क्वालिफिकेशन ऐड होने के बाद आपको एडिशनल इंफॉर्मेशन डिटेल्स मेंशन करनी है। जरूरी नहीं है कि आप जितना भी क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करेंगे वो सारे क्वालिफिकेशन आपको फिल करना पड़ेगा। तो यहाँ पे एडिशनल क्वालिफिकेशन में E ex serviceman arm force officer है तो यहाँ पे आप यस करेंगे। और इसके बाद यहाँ पे आपको डेट भी बताना पड़ेगा कब से आप ये जॉब कर रहे हैं, कब तक कर रहे हैं, कहाँ कर रहे हैं। अगर आप नहीं कर रहे हैं तो यहाँ नो के ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिए। आपको एज में छूट चाहिए, यहाँ पे आप यस कीजिए। एज में छूट उन्हीं कैंडिडेट को मिलेगा जो S C S T category से आते हैं, या कोई डिसेबल कैंडिडेट है, या कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय कैंडिडेट है। यदि आप इनमें से कोई नहीं रहेंगे तो आपको एज में रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा। अपना ये जो डिटेल्स है आप इस वेबसाइट पे दिखाना चाहते हैं तो यहाँ पे आप सहमत है तो यस कर लीजिए, चाहे तो आप यहाँ पे नो भी कर सकते हैं। इसके बाद सेव एंड नेक्स्ट के बटन को क्लिक कीजिए, आपका ये डाटा सक्सेसफुल सेव हो जाएगा। इसके बाद एडिशनल सेकेंड डिटेल्स आपको देनी है, जिसमें आपको एग्जामिनेशन सेंटर सेलेक्ट करनी है। टोटल तीन एग्जामिनेशन सेंटर आपको सेलेक्ट करना है अपने हिसाब से, इसमें जो भी नजदीक लगे उससे आप सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद कंप्यूटर बेस आपका ये एग्जाम होगा, जिसमें आपको मीडियम सेलेक्ट करनी है, हिंदी, इंग्लिश, जो भी आपको लैंग्वेज आती है उससे आप इसमें सेलेक्ट कर लेंगे और उस लैंग्वेज को यहाँ पे वेरीफाई कर लेंगे। ओटीआर रजिस्ट्रेशन करते समय अपना डिसेबल यस किया है तो आपको यहाँ पे अपना डिसेबल डिटेल्स मेंशन करनी है, यानी कि पीएच डिटेल्स आपको बतानी है। अगर आप डिसेबल नहीं है तो ये ऑलरेडी आपका हाइड रहेगा। इसके बाद आपको अपने एग्जामिनेशन के डिटेल्स के लिए फिजिकल आपकी जो लिमिट है वो परफेक्ट है तो यहाँ पे आप यस कर लेंगे। एंड यहाँ पे आपको म्युनिसिपल कोई आपके पास रिक्वायर्ड है तो यहाँ पे मेंशन करेंगे यस या नो, या तो चाहे तो आप नो भी कर सकते हैं। वैसे यहाँ पे हम ये दोनों ऑप्शन को नो कर लेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको स्टेट को सिलेक्ट करनी है कि किस स्टेट में आप ये जॉब के लिए एलिजिबल है या आप किस स्टेट में जॉब करना चाहते हैं। इसमें स्टेट कोड है, आपको अपने हिसाब से स्टेट कोड को मेंशन करनी है।
देखिए ये सभी बॉक्स आपको फिल करना बिल्कुल अनिवार्य है। यदि आप एक लिमिट एरिया में चाहते हैं जॉब करने के लिए कि आपका वहीं पे सिलेक्शन हो, तो अपने हिसाब से इन बॉक्स को आप फिल कीजिए, और जिन बॉक्स को नहीं फिल करना है या आप उनके अलावा नहीं कहीं फिल करना चाहते हैं या नहीं कहीं जॉब करना चाहते हैं तो वहाँ पे आप एक्स लिख दीजिए। एक्स लिखते ही सारा यहाँ पे ऑटोमेटिक बॉक्स में ऐड हो जाएगा। आप चाहे तो रीसेट करके इसे दोबारा से भी फिल कर सकते हैं। सारे आपको यहाँ पे स्टेट को फिल करने के बाद सेव एंड नेक्स्ट के ऑप्शन को क्लिक कीजिए, आपका ये डाटा सक्सेसफुल सेव हो जाएगा। इसके बाद ओके के बटन को क्लिक कीजिए। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके सामने यही है, आपको यहाँ पे अपना फोटोग्राफ अपलोड करनी है, जो कि लाइव फोटोग्राफ आप यहाँ पे अपलोड करेंगे कैमरे के द्वारा। आप अगर मोबाइल या किसी भी साइबर कैफे या कंप्यूटर से आप फिल कर रहे हैं ये फॉर्म, तो वहाँ पे कैमरा होना बिल्कुल अनिवार्य है, क्योंकि आपको कैप्चर करना है अपने फोटो को। इसके बाद आपको सिग्नेचर अपलोड करनी है। तो सबसे पहले गैस यहाँ पे हम सिग्नेचर को ही अपलोड करके दिखाते हैं कि कैसे आपको सिग्नेचर अपलोड करनी है। इसकी जो सिग्नेचर की इंस्ट्रक्शन है वो पहले चेक करते हैं। 10 से 20 केबी की साइज मांगी गई है जेपीजी फॉर्मेट में। इसकी डायमेंशन 6 सेंटीमीटर और 2 सेंटीमीटर हाइट विड्थ कही गई है। सिग्नेचर अगर सही नहीं रहेगा, ब्लर रहेगा, तो आपका सिग्नेचर रिजेक्ट हो जाएगा। अब देखिए ये जो प्रोसेस है आपको किस प्रकार से करना है, मैंने इस पर एक अलग से वीडियो बनाया है, उस वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वीडियो है, आप वो वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि एसएससी की जो भी भर्ती अप्लाई होगा उसमें ये आपको प्रोसेस करना ही पड़ेगा। तो पहले आप वो वीडियो देख लीजिएगा कि किस प्रकार से आप रीसाइज करेंगे और उसके बाद कैसे अपलोड करेंगे। तो रीसाइज करने के बाद हमने वो फोटो रखा हुआ है, अपलोड करने के लिए यहाँ अपलोड सिग्नेचर के ऑप्शन को क्लिक करेंगे एंड then ये सिग्नेचर है, इस सिग्नेचर को हम यहाँ पे अपलोड करके आपको दिखाते हैं। इसे सेलेक्ट करेंगे और इसके बाद यहाँ ओपन के ऑप्शन को क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिक ये सिग्नेचर ऐड हो जाएगा। यहाँ पे कोई भी गड़बड़ी नहीं हुई है और यहाँ पे एक बार में ही ये सिग्नेचर ऐड हो गया। यहाँ पे देखेंगे सिग्नेचर सक्सेसफुल अपलोड का बटन भी आपको मिल जा रहा है। अब चलिए हम फोटो को अपलोड करके आपको दिखाते हैं कैसे आपको लाइव अपलोड करनी है। तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है कैप्चर लाइव फोटोग्राफ, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे कैमरे के लिए अलाउ करने का ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पे आपको अलाउ करनी है। जैसे ही कैमरा ओपन होगा तो कुछ इस प्रकार से आपको कैमरा दिखाया जाएगा और इस कैमरे में देखिए यहाँ पे जो आपको घेरा बन रहा है इसमें आपका फोटोग्राफ होना चाहिए, इसमें आपकी फोटो बिल्कुल सही से यहाँ पे ऐड होनी चाहिए। तो यहाँ पे आपको हाई क्वालिटी में एक फोटो को कैप्चर करना है इसमें, और इसके बाद यहाँ पे आपको बटन मिलता है कैप्चर का, इस पर आप क्लिक करेंगे, फोटो आपका कैप्चर हो जाएगा। फोटो को जैसे ही आप कैप्चर करते हैं तो आपको यहाँ पे मैसेज मिल जाता है फोटो अपलोडेड सक्सेसफुली का।
यहाँ पे आपको सेव करने का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करके सेव कर सकते हैं, चाहे तो आप फोटो दोबारा से इसमें कैप्चर कर सकते हैं। फिलहाल हम इसे सेव कर लेते हैं। दोनों फोटो और सिग्नेचर हमारा इसमें ऐड हो गया। यहाँ सेव एंड नेक्स्ट के ऑप्शन को क्लिक करेंगे, ये हमारा डाटा सक्सेसफुल सेव हो जाएगा। इसके बाद आपकी प्रीवियस इंफॉर्मेशन डिटेल्स दिखाया जाएगा। किसी भी ऑप्शन में अगर आपको गलत लगता है तो गाइस आप इसमें चेंज कीजिएगा, ओटीआर में जाके आप चेंज कर लीजिएगा। यहाँ पे आपको बटन मिल जाता है सेव एंड नेक्स्ट करने का, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे एक मैसेज मिलता है डिक्लेरेशन एक्सेप्ट करने का। यहाँ I agree के ऑप्शन को क्लिक कीजिए। इसके बाद आपको कैप्चा मिल जाता है, यहाँ पे आपको कैप्चा कोड लिखना है और यहाँ सबमिट का बटन मिल जाता है, आपको इस पर क्लिक करना है। सबमिट का ऑप्शन क्लिक करने से पहले आपको एक प्रोसेस दिखाते हैं कि अगर आप जनरल ओबीसी या ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट है तो आपको सबसे पहले फी को कंप्लीट करना है। फी जब आपका पेमेंट हो जाएगा इसके बाद आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म को फाइनल सबमिट करेंगे। सबमिट होते ही यहाँ पे आपको डैशबोर्ड या आपको एप्लीकेशन फॉर्म का ऑप्शन मिलेगा। आप चाहे तो यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं, चाहे तो आप डैशबोर्ड पे विजिट कर सकते हैं। तो आप फी पेमेंट करने के बाद ये प्रोसेस करेंगे। जो कैंडिडेट एससी एसटी में आते हैं वो उनको इसमें फी पेमेंट नहीं करनी है। तो गाइस किस प्रकार से आप एसएससी एमटीएस और हवलदार के लिए फॉर्म अप्लाई करेंगे वो सारा प्रोसेस हमने आपको इस वीडियो में बता दिया। वीडियो पसंद आएगा गाइस तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। ओके गाइस, मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।